Welcome friends, book recommendation series में आपका स्वागत है। और आज जिस बुक के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं वह है the Black Swan. The Black Swan Nassim Nicholas Taleb द्वारा लिखी गई उनकी एक बहुत चर्चित किताब है, यानी कि बुक है। इन्होंने बहुत सी किताबें लिखी हैं जो इंसर्टो सीरीज़ के अंदर आती हैं, जैसे कि ये Black Swan हो गया, एंटी फ्रेजाइल हो गया हो गया और एक फुल्ड बाई रैंडमनेस है वो भी बुक है, और, और भी किताबें हैं इंसर्टो सीरीज़ के अंदर। इन्होंने लगातार अच्छी किताबें लिखी हैं और अगर आप इनकी सीरीज़ की किताबें अगर पढ़ेंगे तो आपको नए स्तर पर सोचने को मजबूर कर देंगी इनकी सारी किताबें। इसीलिए मैं सभी को रिकमेंड करता हूँ कि इन किताबों को ज़रूर पढ़ें। अगर इस बुक की एक लाइन में अगर समरी आप जानना चाहते हैं तो वो लगभग इस प्रकार है कि अगर कोई अनलाइकली इवेंट होता है आपके जीवन में तो वह आपके जीवन में किस हद तक बदलाव ला सकता है, इसके बारे में आप सोच नहीं सकते हैं। मतलब यूँ कहें इसको कि कोई ऐसा इवेंट जिसके बारे में आपने कभी प्रेडिक्शन भी नहीं किया हो, वो अगर इवेंट होता है और उस इवेंट का क्या असर रहता है आपके थ्रू आउट द जीवन पर, इसके बारे में आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। हो सकता है कि वो अच्छा भी उसका आउटकम निकल जाए अंत अंत तक, या हो सकता है कि उसका बुरा भी आउटकम निकल जाए। यानी कि अनलाइकली इवेंट अगर होता है तो किस हद तक आपके जीवन को बदल सकता है आप नहीं जान सकते। इसलिए तो इसका नाम the black swan है। इस बुक का नाम Black Swan इसीलिए रखा गया है। क्यों? क्योंकि स्वान मीन्स होता है हंस। हंस और बतख में अंतर है, आप खोज लीजिएगा क्या अंतर है। हंस होता है ये स्वान, और लोगों को लगता था कि जो हंस होगा यानी कि स्वान होगा यह हमेशा वाइट ही कलर का होगा, लेकिन जब Black Swan के बारे में पता चला तो सारे लोगों की क्या कहते हैं वो जो पूर्व धारणाएँ थी, यानी कि अवधारणाएँ थी, या कहें कि उसके बारे में व्यू पॉइंट था कि हंस हमेशा होगा तो वाइट ही होगा, वो क्या अचानक से बदल गई। तो इस अचानक से बदलते हुए इवेंट्स को ही तो इसमें Black Swan नाम दिया गया है। मार्केट में होता है कि अचानक से गिरने लगता है मान लीजिए, तो किसी के बारे में नहीं पता है कि उसका फ्यूचर क्या है, ठीक है। इसीलिए इस बुक को लिखा गया। इस बुक को मतलब आप Black Swan एक मूवी भी है उससे कंफ्यूज मत कीजिएगा, क्योंकि ये मार्केट बेस्ड है, यानी कि अनसर्टेनिटी पर लिखी गई किताब है और वो मूवी है। और हंस और बतख के बारे में आप ज़रूर जानिएगा कि क्या इनमें अंतर होता है। आपको एक सिंपल एग्जांपल से समझाते हैं। जैसा मान लीजिए कि कोई हेल्दी व्यक्ति है और उसको उसके पास यानी कि अर्निंग का एक सोर्स है जॉब, और अचानक से एक दिन उसका एक्सीडेंट हो जाता है और उसका लोअर पोर्शन यानी कि कमर से नीचे का जो पोर्शन है वह समझिए कम्प्लीटली डैमेज हो जाता है और वो बेड रेस्ट पे आ जाता है। उसकी अर्निंग यानी कि वो जॉब कर नहीं सकता, जा नहीं सकता, तो अर्निंग आएगी नहीं और उसे फैमिली भी चलाना है। तो क्या हुआ कि उसने तो कभी सोचा नहीं था कि मेरा एक्सीडेंट होगा और मैं इस तरीके से डिजेबल हो जाऊंगा, क्योंकि एक हेल्दी पर्सन है। तो उसके लिए एक अनलाइकली इवेंट है और इस अनलाइकली इवेंट के कारण उसके जीवन में अब जो जो बदलाव आएंगे, हो सकता है कि कुछ पॉजिटिव भी बदलाव आए और हो सकता है कि नेगेटिव भी बदलाव आए। तो जो पॉजिटिव बदलाव या नेगेटिव बदलाव जो कुछ भी आएंगे वो उसके जीवन पर तो असर डालेंगे ही। तो मान लीजिए कि उस आदमी ने ट्रेडिंग शुरू की और उसने अच्छी खासी सफलता हासिल की, तो उस केस में वो कह सकता है ना कि एक टर्निंग पॉइंट था उसके जीवन में जो इस तरफ उसको मोड़ दिया। ये अनलाइकली इवेंट हुआ और उसके, उसको एक चीज़ में सफलता हासिल हुई। असफल भी हो सकता है किसी चीज़ में कि अचानक से इन्वेस्ट कर रहा है, बहुत अच्छा चल रहा है और उसको भयानक लॉस होता है और वो फिर अर्श से फर्श की तरफ आ जाता है, तो उसके लिए भी ये Black Swan ही है। ठीक है, यहाँ कुछ और लर्निंग भी दिया जा रहा है इस बुक में, मतलब और भी लर्निंग दिया हुआ है, जब आप इसको पढ़ेंगे तो आप बहुत अच्छी तरीके से जान जाएंगे। एक लर्निंग जो दिया हुआ है यहाँ पर वो है कि अपने पास्ट को देखकर फ्यूचर को प्रिडिक्ट मत किया कीजिए। सिंपल सा है कि पास्ट में जो घटनाएं हुआ या पास्ट में जो कुछ भी हुआ वो फ्यूचर के लिए डायरेक्टिव नहीं है। लोग पास्ट हिस्टोरिकल डाटा को देखते हैं और सोचते हैं कि फ्यूचर में इसी तरीके से होगा, ऐसा नहीं हो सकता। अगर आपको गाड़ी चलाना है तो गाड़ी आप सामने देख करके चलाएंगे, रियर व्यू मिरर में आप हिंट लेने के लिए देखेंगे, ऐसा नहीं कि रियर व्यू मिरर में ही देख करके गाड़ी चलाने लगेंगे। सिंपल सा एक एग्जाम्पल है। इसमें यही बताया गया कि आपको फ्यूचर के बारे में अगर कुछ भी डिसीजन लेना है तो पास्ट को आप एज ए हिंट ले सकते हैं, फुल्ली उसी को सोच करके और थियोरी बना करके आगे प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। ठीक है, और आप किसी भी अनएक्सपेक्टेड चीज़ों को के लिए अगर तैयार नहीं रहेंगे तो आपको ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ सकता है। जैसे Black Swan के बारे में कहा गया कि लोगों को लगा कि Black Swan होगा नहीं, यानी कि काला बतख, काला हंस नहीं मिलेगा, मतलब पाया नहीं जाएगा, लेकिन अचानक से जब उनको मिला तब उन लोगों को विश्वास हुआ कि इस इवेंट भी, इस तरह का कोई इवेंट भी हो सकता है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, इस बुक में भी शायद वही एग्जाम्पल दिया हुआ है कि जैसे मान लीजिए कोई बकरा पालन कर रहा है, सिंपल समझिए, मीट के लिए, या पिग, कुछ भी जो भी पालन करना है करे, उसमें उसको तो लंबा समय तक उसको खिलाया पिलाया जाता है, उसको तैयार किया जाता है, पालन पोषण किया जाता है। तो बकरा या जो भी पिग सुअर वगैरह जो भी है, तो उसको लगेगा क्या कि ये तो मतलब फ्रेंडली है मेरे साथ में, लेकिन एक दिन उसका मीट मटन जो भी बनाना है बना देगा, वो लोग बना देगा। तो अचानक से उस दिन उसका Black Swan आ जाएगा। क्यों? क्योंकि थ्रू आउट फ्रेंडली रिलेशंस अचानक से ही ख़त्म हो जाएंगे और वो मौत के घाट उतर जाएगा। तो उसके लिए क्या हो गया, वो अनसर्टेन इवेंट हो गया। तो उस अनसर्टेन इवेंट के बारे में उसको पता भी नहीं था और अचानक से आने पर उसको भारी नुकसान ही हुआ। तो इस तरीके के बहुत सारे एग्जाम्पल्स इस बुक में दी हुई है और आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा इस बुक को पढ़ने में। Nassim Nicholas Taleb की बुक है तो कुछ दूसरी दो राय इसमें है ही नहीं कि आपको, आपको मतलब कि बहुत सारे चीज़ों के बारे में सोचने के लिए मजबूर ना करें। So hope you enjoy this video. अगर आप बुक को पढ़ना है तो आप इसकी समरीज पढ़ें या बुक को ख़रीद करके पढ़ें, जैसे जिस जैसे भी पढ़ना है पढ़ें, लेकिन काफ़ी अच्छी किताब है। मैं तो इसको रिकमेंड करूँगा कि आप ज़रूर पढ़िए इस चीज़ को। Hope you enjoy this video. Thanks for watching.